नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल market Vidyalay में स्वागत है। आज हम बात करेंगे Reliance Power यानी RPOWER के बारे में। दोस्तों, अगर एडीजी ग्रुप, अनिल अंबानी की ग्रुप की कंपनियों की बात करें तो उसमें से जो Reliance Power है ये उनमें से मतलब ठीक ठाक है एज़ कंपेयर टू जैसे कि आर नवल हो गया, रिलायंस कैपिटल हो गया और, और अनिल अंबानी की जितना भी कंपनी है तो उसमें से जो प्रॉमिसिंग लगता है Reliance Power ही लगता है, क्योंकि उसके पीछे एक रीज़न है। देखिए, जो पिछला चार छः महीना रहा है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए एक बूम भरा रहा है, क्योंकि इस सेक्टर के जितने भी स्टॉक है दो गुना, चार गुना, दस दस गुना तक इस सेक्टर के स्टॉक को हमें दौड़ते हुए देखने को मिला। उसके पीछे का रीज़न ये है कि अब गवर्नमेंट में भी चाह रही है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड कंपनी है उन्हें अब सामने लाया जाए, मतलब उन कंपनियों का अब सहारा लिया जाए। सहारा लेने का मीन्स मतलब गवर्नमेंट का थिंकिंग ये है कि अगर हम अभी से इनिशिएट इन कंपनियों का लेंगे तो आने वाले समय में ये हमें इन्वायरमेंटल में हो चाहे खपत में हो, इन चीज़ों में ये चीज़ बचाएंगे हमें। जैसे कि आने वाले समय में पेट्रोल डीजल इस सब की किल्लत होने वाली है, तो उसका अल्टरनेट सॉल्यूशन क्या रहता है, रिन्यूएबल रिसोर्सेस। जैसे कि हम Reliance Power की बात करें तो ये utilization of power, generation of power, ये इससे रिलेटेड वर्क करती है। जैसे कि इनकी प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट अंडर है, जैसे कि कोल हो गया, गैस हो गया, हाइड्रो पावर हो गया, विंड पावर हो गया, सोलर पावर हो गया, ये इनसे रिलेटेड वर्क करती है। इनसे ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है और फिर उसे सेल आउट करती है। तो कुल मिला के हम Reliance Power की बिजनेस की बात करें तो ये स्टॉक रिन्यूएबल सेक्टर से रिलेटेड ये कंपनी वर्क करी है। दोस्तों, अगर हम इसकी एक साल के रिटर्न की बात करें तो एक साल में इस स्टॉक ने लगभग तीन सौ छियासठ प्रतिशत का रिटर्न दिया है। आज से एक साल पहले की बात करें तो ये स्टॉक लगभग तीन रुपये पे ट्रेड कर रहा था और अभी ये स्टॉक लगभग पंद्रह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और ये स्टॉक ने लगभग साढ़े अठारह रुपये का हाई भी लगाया है। दोस्तों, इसके, इस स्टॉक का मार्केट कैप लगभग पाँच हज़ार करोड़ के ऊपर का है। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, रिन्यूएबल सेक्टर है, ये फ्यूचरिस्टिक सेक्टर है, मतलब अब आने वाले समय में इनका डिमांड बढ़ने वाला है। अगर आज से हम दो साल चार साल पहले की बात करें तो जो रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड कंपनी थी उसके लोग पूछते भी नहीं थे क्योंकि उसका डिमांड ही नहीं था। लेकिन जैसे अभी लॉकडाउन हुआ, उसके बाद हमने देखा पेट्रोल डीजल एकदम आग लग गया। उसके बाद जैसे कि कभी कहीं युद्ध का होता है तो उसके में हम देखते हैं पेट्रोल यहाँ पे आग लग जाता है। अभी भी जैसे अभी भी अगर आप क्रूड ऑयल की बात करेंगे तो यहाँ भी एक आग लगा हुआ है। तो इन सारे चीज़ों को देखते हुए अब इन, इन कंपनियों को कह रहे हैं कि ये कंपनी फ्यूचरिस्टिक है।
आज से पाँच साल पहले, सात साल पहले हम आईटी कंपनियों के बारे में बात करते थे कि आने वाला समय पूरी तरह से ऑनलाइन होने वाला है, आईटी सेक्टर का रहने वाला है, और हुआ ही ऐसी। क्योंकि अब अब क्या देखते हैं कि फ्यूचरिस्टिक क्या है, फ्यूचर में किस चीज़ का डिमांड बढ़ने वाला है, तो फ्यूचर में इन सारे चीज़ों का अब डिमांड बढ़ने वाला है। दोस्तों अगर हम reliance power की कुछ क्वार्टर रिजल्ट्स की बात करें तो मार्च क्वार्टर में तिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट, उसके बाद जून क्वार्टर में बारह करोड़ का प्रॉफिट और सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी को उनचास करोड़ का लॉस हुआ था। तो देखिए ये कंपनी अभी भी इसको मतलब जो प्रॉफिट कंसिस्टेंसी है वो अभी भी नहीं है। दो क्वार्टर लॉस होता है, एक क्वार्टर प्रॉफिट होता है, या दो क्वार्टर तीन क्वार्टर प्रॉफिट होता है, एक क्वार्टर लॉस होता है। तो अभी भी ये कंपनी मतलब प्रॉफिट मेकिंग करने में जूझ रही है। अगर ईयर और ईयर बेसिस पर बात करें तो पिछले साल इस कंपनी को लगभग 4000 करोड़ का, 2020 में 4000 करोड़ का लॉस हुआ था, लेकिन उसका 2021 में इस कंपनी को लगभग दो सौ उनतीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ। तो ये कंपनी अब देखिए, अब यहाँ से कंपनी धीरे धीरे प्रॉफिट जनरेट करने शायद लग जाए, क्योंकि इन कंपनियों का अब डिमांड ना बढ़ रहा है। दोस्तों जो इस कंपनी के ऊपर जो अभी का जो मौजूदा जो मौजूदा जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो है इस कंपनी का कर्ज। इस कंपनी के ऊपर अभी भी लगभग चौबीस हज़ार करोड़ के आसपास का कर्ज है, जो इस कंपनी के लिए एक थ्रेट है। लेकिन ये कंपनी जो इस टाइप की रिन्यूएबल एनर्जी जो सेक्टर की रिलेटेड कंपनी है उनको थोड़ा हाई कैपिटल लगता है, तो ये कंपनी के लिए जो डेप्ट है आने वाले समय में ये कंपनी अपना डेप्ट को कम कर लेगी। दोस्तों प्रमोटर होल्डिंग, अगर आप इस कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग दो महीना दो क्वार्टर पहले की बात करेंगे तो उस समय इस कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग नौ प्रतिशत का रहता था, लेकिन अभी के समय यहाँ पे प्रमोटर ने अपना स्टेक बढ़ाया है और अभी इस कंपनी में twenty point twenty four point nine eight मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी ऑलमोस्ट पच्चीस परसेंट का स्टेक यहाँ पे प्रमोटर का है। मतलब पिछले दो क्वार्टर में इनका नौ प्रतिशत था, नौ से यहाँ पे सीधा पच्चीस परसेंट कर दिया है। तो एक ये जो रिटेल निवेशक है उनके लिए एक उम्मीद भरा है। साथ ही साथ हम अगर एफ I I की बात करें तो एफ I I ने भी सेम तरह का काम किया है। पिछले क्वार्टर में लगभग three point three zero percent का स्टेक था, जो इस क्वार्टर में बढ़ के लगभग फोर पॉइंट नाइन टू यानी कि हम इसे पाँच परसेंट भी कह सकते हैं। तो देखिए यहाँ प्रमोटर ने भी अपना हिस्सेदारी बढ़ाया है, साथ ही साथ यहाँ पे एफ I I ने भी अपना इन्वॉल्वमेंट बढ़ाया है। तो कुल मिलाकर reliance power की बात करें तो देखिए एडीजी ग्रुप का कंपनी है, तो यहाँ तो रिस्क तो भरपूर है। मैं ये कंपनी आपको ना बाय करने के लिए बोल रहा हूँ ना सेल करने के लिए बोल रहा हूँ, मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। जस्ट ये कंपनी का मैं अंदर का आपको एक एनालाइज करके बता रहा हूँ। अगर आपको इस कंपनी में निवेश करना है तो आप खुद का भी एक एनालाइज कीजिए, क्योंकि ये एडीजी ग्रुप की कंपनी है, है और इस कंपनी में भरपूर रिस्क है। आपको भी पता है अनिल अंबानी की कंपनियों का क्या हाल हुआ है। लेकिन अनिल अंबानियों की जितने भी कंपनियां हैं तो उसमें से ये कंपनी अभी के समय में एक हमें थोड़ा सा वेटेज दिखा देखने को मिल रहा है। तो मैं तो अगर हम reliance power की बात करें तो ये रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड वर्क करती है और आने वाले समय में इस कंपनी का जो डिमांड है, इस कंपनी का जो फ्यूचर है, आपको पता ही है कि ये फ्यूचरिस्टिक है, तो आने वाले समय में इस कंपनी का डिमांड बढ़ सकता है।